प्रमुख निर्यातक देशों में सप्लाई की स्थिति टाइट होने से भारत में चालू वर्ष की पहली तिमाही के दौरान दालों के आयात में भारी गिरावट आ गई है। आधिकारिक सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार जनवरी से मार्च 2024 के दौरान देश में पाँच लाख सोलह हजार दो सौ तैंतीस टन दलहन में मसूर, अरहर और उड़द का जो आयात हुआ है वो जनवरी से मार्च 2023 में हुए आयात सात लाख चौबीस हजार आठ सौ तिरासी टन से करीब उनतीस फीसदी कम है। माना जा रहा है कि आगामी समय में भारत में जोरदार मांग निकलने से कीमतों में बढ़ोतरी की उम्मीद के चलते निर्यातक देशों में उत्पादक अपने दलहनों का स्टॉक दबाने का प्रयास कर रहे हैं, जिससे भारतीय आयातकों को इसका सौदा करने में अपेक्षित सफलता मिल सके। वहीं केंद्रीय उपभोक्ता मामले के सचिव रोहित कुमार सिंह के अनुसार पिछले साल की तुलना में इस बार अरहर का वैश्विक उत्पादन कम हुआ है। कभी-कभी किसान कीमतों में और अधिक बढ़ोतरी की उम्मीद में अपना स्टॉक रोक लेते हैं, लेकिन भारत में इसकी कीमतों में अप्रत्याशित उछाल नहीं आया है। वैसे ये भी सच है कि तुअर का दाम पहले से ही काफ़ी ऊंचे स्तर पर बरकरार है। वहीं सचिव महोदय के मुताबिक निर्यातक देशों में किसान या व्यापारी लंबे समय तक दालों का स्टॉक नहीं रोक सकते। आपको बता दें कि भारत सरकार ने चने की कीमतों में तेजी पर अंकुश लगाने के लिए एक तरफ भारत ब्रांड दाल की खुदरा बिक्री शुरू की तो दूसरी ओर पीली मटर के शुल्क मुक्त आयात की स्वीकृति दे दी। यही कारण है कि तुअर का दाम भी काफ़ी हद तक स्थिर हो गया। वहीं कीमतों के प्रति संवेदनशील उपभोक्ता तुअर के बजाय अब चना दाल की ओर आकर्षित होने लगे हैं। चालू वर्ष में जनवरी से अब तक देश में तुअर का आयात घटकर एक लाख बाईस हजार आठ सौ सत्रह टन पर अटक गया है, जो कि पिछले साल की समान अवधि के आयात दो लाख बावन हजार चार टन के आधे से भी कम है। वहीं तुअर का घरेलू उत्पादन 33 लाख टन के करीब होने का अनुमान सरकार ने लगाया है, जो कि कुल संभावित खपत 45 लाख टन से काफ़ी कम है। तुअर का आयात आपको बता दें कि मुख्यतः म्यांमार और अफ्रीकी देशों से किया जाता है, जिसमें मोजाम्बिक और मालवी देश भी प्रमुख है। Bureau report, market times TV.